जैहिन तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो मदूप होता है और जो मनुस्य होते हैं उनमें लिंग निर्धारण कैसे होता है मतलब अगर उनके गरभासे में यूट्रेस में बच्चा बन रहा है तो अब क्या प्राइक्ता होगी कि कोई सा गुर्षूत किसके साथ मिलेगा कि उत्पन संतार लड़की होगी या लड़का होगा आईए हम लोग इसके बारे में जानते हैं तो आप लोग जानते होंगे जो मनुस से होते हैं उसमें 46 क्रोमोसोंस पाय जाते हैं 46 गुर्षूत्र पाय जाते हैं 23 पेर में होते हैं जिसमें से 22 पेर कामन होते हैं तेसावा पेर जो होता है वह लिंग गुर्षूत्र होता है तो जो मनुष में 22XX 22XX मादा में ये दोनों काबन होते हैं हमें इसे कुछ नहीं लेना है जो इसमें लिंग निर्धारण वाला है XY नर में XX मादा में तो गाइस अब आईए हम लिंग गुड़ सोत्र को लेकर चलते हैं तो गाइस अगर नर का X मादा के X से संपर्क में आता है तो उत्पन संत्र क्या होगी लड़की होगी अगर गाइस XX रहेगा तो लड़की होगी या भी लड़की और इससे क्या होगा लड़का क्योंकि गाइस मादा है मादा का भी गुर्ण सूत्र ये है एक्स एक्स इसका भी गुर्ण सूत्र एक्स एक्स है तो इससे क्लियर हो जाता है जो उत्पन संत्ति होगा जो उत्पन अगला संत्ति होगा वह क्या होगा पुत्री होगी या बेटी होगी अगर गाइस फिर अगर इसका जो मादा का XX है वा इसमें पाया जाता है इसमें आप लोगों को कुछ नहीं से पितना याद रख लेना है नर में जो होता है 22XX प्लस XY होता है मादा में 22XX प्लस XX होता है तो अगर हम लोग इसका ऐसे ग्राब बनाएंगे तो इससे उत्पन संतन में जो है 50% लड़की पचास प्रशन लड़का होने की प्राइगता को दर्सारा है तो इस प्रकार से मनुष्ष में लिंग निर्धारण होता है और यहां पर जो है नर है यह मादा है इसमें जो XY XY है मतलब इसमें समसूत्री आर्द विवाजन होता है इसमें समसूत्री आर्द विवाजन होता है जैसे गाइज मान लिजिए गुड़ सूत्रों के संक्या इनमें तेज़ पेर है अब तेज़ पेर इसमें है और तेज़ पेर इसमें है मतलब इसमें तेज़ में से जो है 11.5 वह यारा पॉइंट 5 ये जो है इसमें आएंगे मतलब इसका जो तेज़ आ हुआ किता कि 10 पे ईसका हम और्धंभी भाजन हो रहा है ररा समसूत्रे और्धंभी भाजट वहहता है वह भीभाज़न जिसमें कोई कहता अपनी प्रारंबे का मस्ता का आड़ा हो जाता है उसे संसूत्रे और्ध भाज़न मानोißt में गुट सूत्रों की संक्या मेल औ धूम में जिला आप लोगो कोंगे में आया होगा यहां पर मियोसिस का प्रक्रम होता है अर्ध सूत्री विभाजन समसूत्री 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 अर्ध विभाजन यहाँ पर होता है गैस यहाँ पर जो है इसमें हम लोगों को जो लिंग निर्धारण का प्रक्रम होता है वही देखना है कि इसमें लिंग निर्धारण का प्रक्रम ज पोई भी लिंग नहीं होता है इसमें गुर्षूत्रों की संख्या होती है जो नर होता है गुर्षूत्रों की संख्या 16 जो मादा होती है उसमें गुर्षूत्रों की संख्या 32 होता है नर में 16 मादा में 32 अब जो नर होता है इसमें माइटोसिस का प्रेक्राम होता है मतलब समसूत्री सम विभाजन और जो मादा होती है उसमें मियोसिस होता है मियोसिस मतलब समसूत्री अर्ध विभाजन गाईज यहाँ पर जो मनुझस होता है सम में समसूत्री अर्ध विभाजन होता है मधुप में मादा में समसूत्री आर्द विभाजन होता है और नर में समसूत्री सम विभाजन होता है अब गाइस समसूत्री सम विभाजन क्या होता है वह विभाजन जिसमें कोई भी गुड़सूत्र अपनी प्रारंबिक आवस्था के उतना ही रह जाता है तो उसे समसूत्री भी भाजन बोलते हैं और वहां गुर्षूत्र जो अपने प्रारंबी कवस्ता का आधा हो जाता है उसे समसूत्री आर्थ भी भाजन बोलते हैं तो गाइस अब यहाँ पर नर में कुर्ण सूतरों के संक्या सोला मादा में फूरमी को बढ़ जाएगा-व दोनों इसके साथ आईध होंगे और यहाँ रहा जाएगा अब गुर्षूत्रों के संग्या 32 हो गई तो यहाँ पर उत्पन मदूप जो है वा मादा हो गया अब यहाँ पर गुर्षूत्रों के संग्या 16 है तो यहाँ पर जो उत्पन मदूप है वा नर होगा तो गाइज इसमें गुर्षूत्रों के संगय को देखना पड़ता है इसमें हमें लिंग गुर्षूत्र को देखना पड़ता है लिंग गुर्षूत्र इसमें मनुस में 23 जोड़े पाये जाते हैं और इसमें नर में 16 गुर्षूत्र मादा में 32 गुर्षूत्र मादा में मियो तो गाईज यही सप्रक्रम होता है मनुस में लिंग निर्धाण मधूब में लिंग निर्धाण मनुस में लिंग निर्धाण मादा के द्वारा होता है क्योंकि यहां पर तो एक्स एक्स है नै एक्स वाई यहां पर है तो मनुस में लिंग निर्धारण नर से होता है और मधूप में लिंग निर्धारण माधा से होता है मनुस में नर मधूप में माधा मनुस में नर मदुप में मादा तो इस प्रकार्सिस में होता है तो गाइज आई होप आपको वीडियो पूरा समझ में आया होगा मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जैहीन जैभारत